Good morning students. Swami Vivekanand Mahavidyalaya Narayanpur Pritampur के ऑनलाइन वर्चुअल क्लास में आप सभी डीएलएड सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट का स्वागत है। देखिए, इससे पहले हमने मैकाले को पढ़ा, वुड का घोषणा पत्र पढ़ा, हंटर कमीशन पढ़ा और आज हम डिस्कस करने वाले हैं कोठारी आयोग की। ये जो कोठारी आयोग है उन्नीस सौ चौंसठ से छाछठ तक ये अप्लाई हुआ, मतलब कि कुछ नीतियाँ बनी, कुछ लागू हुए। और अगर हम बात करें तो ये स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद इस आयोग का निर्माण हुआ। मतलब कि आप जानते होंगे कि हमको स्वतंत्रता कब मिली है, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जो इसके निर्माण और लागू होने का सन है वो उन्नीस सौ चौंसठ से छाछठ है। देखिए, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद क्या हुआ कि आर्थिक एवं सामाजिक प्रगति हमारी पहली बात तो व्यवस्थित करने के लिए आ, एक आवश्यकता पड़ी शिक्षा की, क्योंकि बिना शिक्षा के हम किसी भी प्रकार की उन्नति या कोई भी प्रकार का विकास नहीं कर सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में शिक्षा के द्वारा लोकतंत्रीय समाज का निर्माण करना संभव है और बिना शिक्षा के ना तो निर्धनता उन्मूलन हो सकता है, ना कृषि का विकास हो सकता है, ना उद्योगों का विकास हो सकता है, ना ही व्यक्तियों के रहन सहन का स्तर ऊंचा हो सकता है। मतलब कुल मिला के शिक्षा के बिना मान के चलिए कि हमारे देश का या हम खुद का कोई भी विकास नहीं कर सकते हैं। तो ज़रूरत पड़ी हमें शिक्षा नीतियों की, तो उसी परिप्रेक्ष्य में शिक्षा आयोग या कोठारी आयोग का निर्माण किया गया <clears throat> उन्नीस सौ चौंसठ से छाछठ में। और देखिए, इसमें जो लक्ष्य रखा गया वो निर्धनता उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया, कृषि के आधुनिकीकरण का लक्ष्य रखा गया, उद्योगों का विकास करने का लक्ष्य रखा गया और इसके साथ साथ व्यक्तियों के रहन सहन का स्तर और चौदह वर्ष तक की अवस्था के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की भी व्यवस्था करने की बात की गई। इसके लिए ये भी कहा गया कि शिक्षा के विभिन्न अंगों एवं स्तरों की अलग-अलग जांच ना करके शिक्षा के संपूर्ण क्षेत्र की जांच की जाए। और बात भी सही है भाई, शिक्षा के संपूर्ण क्षेत्र की जांच होनी चाहिए, क्योंकि पता चला कि केवल एक ही पार्ट का अगर हम अध्ययन कर रहे हैं तो वहाँ पे तो केवल कुछ कमियाँ मिलेंगी हमें ना। अब देखिए आगे देखते हैं, भारत सरकार ने 14 जुलाई सन 1964 के प्रस्ताव में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के अध्यक्ष प्रोफेसर डी एस कोठारी की अध्यक्षता में शिक्षा आयोग की नियुक्ति की घोषणा की। प्रोफेसर डी एस कोठारी, इन्हीं के नाम पर इस आयोग का नाम कोठारी आयोग रखा गया। और ये मतलब विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के लिए प्रस्ताव जो शिक्षा आयोग की आ, मतलब की नियुक्ति की गई वो चौदह जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ को की गई। और प्रोफेसर डी एस कोठारी का पूरा नाम आ, दौलत सिंह कोठारी है। ठीक, तो इसमें देखिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि इस आयोग में कितने सदस्य थे, तो ये पूछा भी गया है शायद एक एक आध बार डीएलएड के एग्जाम में। तो इस आयोग में कुल सत्रह सदस्य थे और इसमें छह अन्य देशों के शिक्षा विशेषज्ञ भी सम्मिलित थे। अब यहाँ हम देख सकते हैं कि राष्ट्रीय उत्थान में शिक्षा को एक महत्वपूर्ण साधन के रूप में विकसित करने की दृष्टि से इसमें अनेक महत्वपूर्ण सुझाव दिए गए। तो चलिए देखते हैं कि सुझाव क्या दिया गया इसमें। तो नंबर फर्स्ट दिया गया कि शिक्षा के राष्ट्रीय उद्देश्य, मतलब शिक्षा का राष्ट्रीय उद्देश्य होना क्या चाहिए। तो देखिए, शिक्षा का राष्ट्रीय उद्देश्य जो होना चाहिए वो कृषि एवं उत्पादन में वृद्धि, विज्ञान को कृषि एवं उत्पादन कार्य से जोड़ना चाहिए, माध्यमिक शिक्षा को अधिक से अधिक व्यावसायिक रूप देना, मतलब कि व्यावसायिक शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए, कृषि शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए एवं प्राविधिक शिक्षा भी प्रदान की जानी चाहिए। आयोग ने कहा कि सामाजिक एवं राष्ट्रीय एकता का विकास करने के लिए शिक्षा के सब स्तरों पर सामाजिक एवं राष्ट्रीय सेवा का अध्ययन अनिवार्य बना देना चाहिए। आप देखते होंगे कि सामाजिक अध्ययन और कुछ राष्ट्रीय सेवा, राष्ट्रीय सेवा का मतलब कि कुछ ऐसी पुस्तकें भी लगानी चाहिए जिसमें हमारे स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों का वर्णन हो। फिर है आधुनिकीकरण करने के लिए विज्ञान पर आधारित प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया जाना चाहिए। मतलब कि शिक्षा का भी आधुनिकीकरण, और जब शिक्षा का आधुनिकीकरण होगा ना तो समाज का भी आधुनिकीकरण होगा, समाज का होगा तो देश का होगा। मतलब कि पूरी तरह से हम एक नई दिशा में कदम रखेंगे और पूरी तरह से अपना और देश का विकास कर सकते हैं। सेकेंड पॉइंट है शिक्षा की संरचना व स्तर। इसमें देखिए आयोग ने शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए शैक्षिक ढांचे में परिवर्तन करने का सुझाव दिया। मतलब कि शिक्षा की गुणवत्ता जो है उसको थोड़ा सा बढ़ाने के लिए क्या सुझाव दिया गया कि आयोग ने एक से तीन वर्ष की पूर्व प्राथमिक शिक्षा, देखिए इन्होंने पहला जो पार्ट मतलब कि शिक्षा को जो बांटा आ, कुछ चरणों में चरणबद्ध किया, उनमें जो आ, एक से तीन वर्ष की शिक्षा थी वो पूर्व प्राथमिक शिक्षा, मतलब स्टार्टिंग में जब बच्चा विद्यालय जाता है, उसके बाद दस वर्ष की सामान्य शिक्षा, फिर दो वर्ष की उच्चतर माध्यमिक शिक्षा तथा प्रथम उपाधि के लिए द्विवर्षीय उच्च शिक्षा रखने का सुझाव दिया गया। आगे है अध्यापकों की स्थिति। अध्यापकों की स्थिति क्या होनी चाहिए? आयोग ने शिक्षकों की आर्थिक, सामाजिक व व्यावसायिक स्थिति सुधारने की सिफारिश की। इसके लिए अध्यापकों के वेतन मानों में संशोधन करने, वेतन क्रम प्रत्येक पाँच वर्ष के पश्चात दोहराने, योग्यता के आधार पर पदोन्नति देने, अध्यापक कल्याण कार्यक्रम प्रारंभ करने, शिक्षकों के अध्यापन कार्य के घंटों को निश्चित करने, सरकारी और गैर सरकारी दोनों प्रकार के विद्यालयों में शिक्षकों के वेतन क्रमों में समानता के सिद्धांत को अपनाने का सुझाव दिया। आदिवासी, इसके साथ साथ आदिवासी क्षेत्रों में कार्य करने वाले अध्यापकों को विशेष मत देने तथा शिक्षकों को राजनीति में भाग लेने की स्वतंत्रता देने तथा राष्ट्रीय पुरस्कार योजना चालू करने के संबंध में परामर्श दिए। मतलब शिक्षकों के हित में भी आ, मतलब ये काफ़ी सराहनीय प्रयास रहा इस आयोग का, कोठारी आयोग का, जो कि उन्नीस सौ चौंसठ छाछठ आपने अभी पढ़ा और ये आयोग बहुत ही महत्वपूर्ण काम कर रहा था। इसके सुझाव और परामर्श भी बहुत ही बेहतर थे। इन्होंने शिक्षा की संरचना, अध्यापकों के लिए मतलब उनकी जीवन शैली को सुधारने के लिए सुझाव दिया। फिर अगला पॉइंट है अध्यापक प्रशिक्षण। देखिए, अध्यापकों को अध्ययन की अधिक सुविधाएँ दी जाए। भाई टीचर को भी तो ट्रेंड करना, नहीं तो वो पढ़ाएगा क्या, कैसे पढ़ाना है, कुछ पता ही नहीं है तो कैसे पढ़ाएगा। विश्वविद्यालय शिक्षा के पाठ्यक्रम में प्रशिक्षण को स्थान दिया जाए, मतलब कि ट्रेनिंग। फिर राष्ट्रीय आवश्यकताओं के अनुरूप शिक्षण विधियों, शिक्षण सामग्री व शिक्षण पाठ्यक्रम में परिवर्तन लाया जाए। मतलब कि जैसे जैसे हमारी राष्ट्रीय आवश्यकताएँ बदले वैसे वैसे पाठ्यक्रम में भी परिवर्तन होना चाहिए। प्राथमिक विद्यालयों के शिक्षकों के लिए जो स्नातक हैं, प्रशिक्षण की अवधि दो वर्ष की होनी चाहिए, जैसे आपका चल रहा है दो वर्ष डी एल एड का जो ये पाठ्यक्रम है आपका, वो सेमेस्टर वाइज तो चार सेमेस्टर, और अगर देखा जाए तो वर्ष के हिसाब से देखा जाए तो दो साल का। तो ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। इसके बाद है शैक्षिक अवसरों की समानता। देखिए, शैक्षिक अवसरों की समानता में बात करते हैं कि न्याय, समानता व स्वतंत्रता प्रजातंत्र के मूलभूत आधार हैं। ये तो सबको ही पता होना चाहिए कि भाई न्याय, समानता, स्वतंत्रता, ये सब इस पे सबका समान अधिकार है। और भारत जैसे प्रजातांत्रिक राष्ट्र में सभी नागरिकों को अपनी योग्यताओं का विकास करने के लिए शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। और इसके साथ साथ पुस्तक बैंक की भी व्यवस्था की जाए, छात्रवृत्तियों की संख्या बढ़ाई जाए, विकलांगों की शिक्षा के लिए समुचित प्रबंध किया जाए और प्रादेशिक स्तर पर असंतुलन को दूर करके राष्ट्रीय स्तर पर शिक्षा योजना बनाई जाए। नेक्स्ट पॉइंट है विद्यालय शिक्षा विस्तार। देखिए, प्राथमिक शिक्षा का विस्तार करने के लिए प्राथमिक विद्यालयों की स्थापना इस प्रकार की जानी चाहिए कि लोअर प्राइमरी स्कूल और अपर प्राइमरी स्कूल किसी बालक के घर से क्रमशः एक और तीन मील से अधिक दूरी पर ना हो। मतलब कि ज़्यादा दूर ना हो, नहीं तो बच्चे कैसे जाएंगे, बच्चे थक जाएंगे, तो थक जाएंगे तो फिर पढ़ेंगे क्या। जो बालक निम्न शिक्षा प्राप्त करने के बाद आगे अध्ययन ना करना चाहते हो उनके लिए अल्पकालीन शिक्षा की व्यवस्था की जानी चाहिए। तो देखिए, शैक्षिक अवसरों की समानता की बात की गई और विद्यालय शिक्षा विस्तार करने की बात की गई। शैक्षिक अवसरों की समानता से हमारा मतलब है कि प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक भारत के नागरिक को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है और वो अपने इस अधिकार का उपयोग कर सकता है और करना भी चाहिए।
फिर विद्यालय की बात की गई कि विद्यालय शिक्षा विस्तार, विद्यालय का मतलब कि विद्यालय बहुत ज़्यादा दूर नहीं होना चाहिए। आज आप देख रहे होंगे कि हर ग्राम सभा, ग्राम स्तर पर भी प्रत्येक ग्राम सभा में दो दो विद्यालय सरकार ने खुलवा दिए हैं बच्चों के लिए। नेक्स्ट पॉइंट है पाठ्यक्रम सुधार। तो पाठ्यक्रम सुधार के लिए आयोग ने कहा कि कक्षा दस तक का पाठ्यक्रम सभी छात्रों के लिए एक समान होना चाहिए और है भी। स्कूलों को अपनी आवश्यकता अनुसार पाठ्य वस्तु बनाने तक की छूट होनी चाहिए। कक्षा एक से चार तक मातृभाषा या प्रादेशिक भाषा, कक्षा पाँच से सात तक दो भाषाएँ तथा कक्षा आठ से दस तक तीन भाषाएँ अनिवार्य होनी चाहिए। पाठ्यक्रम में कार्यानुभव व समाज सेवा को स्थान दिया जाना चाहिए तथा छात्रों को नैतिक व आध्यात्मिक शिक्षा भी दी जानी चाहिए, जिससे उनके चरित्र का निर्माण हो सके। आगे शिक्षण विधियाँ, निर्देशन एवं मूल्यांकन। आयोग ने विद्यालयों में प्रयोग की जाने वाली परंपरागत शिक्षण विधियों में सुधार करने के सुझाव दिए, जैसे शिक्षण विधियों में लचीलापन होना चाहिए। प्रधानाचार्य एवं शिक्षा के अधिकारियों को शिक्षण विधियों में सुधार करने के लिए उपयुक्त वातावरण का निर्माण करना चाहिए। नवीन शिक्षण विधियों का प्रसार करना चाहिए। प्रदर्शन, वर्कशॉप, परीक्षण, सेमिनार, इन सब का भी आयोजन करना चाहिए। पाठ्य पुस्तकों को एनसीईआरटी के द्वारा निर्धारित किए गए सिद्धांतों के अनुसार तैयार किया जाना चाहिए। मूल्यांकन शिक्षा का अभिन्न अंग है और इस, इसका शिक्षा उद्देश्य से घनिष्ठ संबंध है। अतः मूल्यांकन की विधियाँ वस्तुनिष्ठ, विश्वसनीय और व्यवहारिक होनी चाहिए। तो इसमें भी जो सुझाव दिया गया पाठ्यक्रम सुधार का, पाठ्यक्रम सुधार का मतलब कि जैसे छोटा बच्चा है तो उसे मातृभाषा में, और उसके बाद थोड़ा सा बड़ा हुआ तो उसे दो भाषाएँ, और बड़ा हुआ मतलब कि कक्षा आठ के बाद मतलब कि नाइन्थ से तो उसे तीन भाषाओं की शिक्षा दी जानी चाहिए। तो तीन भाषाएँ तो हमारे यहाँ तीन क्या बल्कि तीन भाषाएँ तो मौके पे चल ही रही हैं, जैसे हिंदी हुआ, अंग्रेजी हुआ, संस्कृत हुआ और उर्दू, मतलब चार भाषाएँ चल रही हैं मौके पे। तो इस तरह से हम मिलेंगे आपसे अब नेक्स्ट क्लास में। Okay, thank you.